तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं आपका chhotaRajanbhai, आप देख रहे हैं chhotaRajanbhai चैनल। मैं सऊदी अरब से वीडियो बनाता हूं। और Corona Virus, जो वायरस निकला एक नया वायरस, Corona Virus, ये क्या है, कैसे फैल रहा है दोस्तों दुनिया भर में, इंडिया में भी पहुंच गया है और शुरू कहां से हुआ है आप लोग जानते ही होंगे, बहुत सारा इसका वीडियो देखे होंगे। मैं सऊदी अरब से वीडियो बना रहा हूं, मैं बताना चाह रहा हूं आपको कि, कि कैसे ये फैल रहा है, कैसे फैल रहा है, क्या क्या बरतना चाहिए आदमी को, क्या क्या करना चाहिए। तो शुरू से अंत तक वीडियो देखिएगा। देखिए, Corona Virus ये China से रिलीज हुआ है, रिलीज हुआ है मतलब उत्पाद China से हुआ है, वहीं से फैल रहा है, पूरा दुनिया में फैल रहा है। तो ये वायरस है ना कि आप जानवर से, ये वायरस है, वायरस मतलब कुछ भी समझ सकते हैं, वायरस मतलब किसी के अंदर में भी चल जा सकता है वायरस। इससे क्या है, आपको साफ सुथरा रहना है, आपको साफ सुथरा रखना है, रहना है। एक दूसरे के यूज किया हुआ सामान आपको यूज नहीं करना है दोस्तों। दूसरे का साबुन हो गया, दूसरे का मतलब कपड़ा हो गया, दूसरे का कोई यूज किया हुआ आप ना पहने दोस्तों। वायरस है, किस चीज़ से आपको वायरस लग सकता है। वायरस देखिए, सतर्कता बतर बरतना चाहिए। कोई जो भी मुसीबत आता है बोल के नहीं आता है दोस्तों। जितना भी सावधान रहिएगा आपके लिए अच्छे रहेगा। मैं थोड़ा सोचा हूँ कि छोटा वीडियो में आप लोग के बना दूँ, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर है, जितने वीडियो देख रहे हैं। Corona Virus देखिए China से रिलीज हुआ है, मतलब रिलीज क्या हुआ है, इसे उत्पाद हो गया है, तो पूरे दुनिया में अभी फैल रहा है। अभी अपना इंडिया में भी आ गया है। इंडिया में भी जो इंडिया से लोग पढ़ने गए थे China में, जानते ही हैं China में बहुत मतलब पढ़ाई बहुत ऊपर है, मतलब वहाँ बहुत बहुत डिग्रियाँ हैं, बहुत बड़े कॉलेज है। इंडिया से लोग जाते हैं China में पढ़ने के लिए, वहाँ से जो गए हैं, वहाँ से जो वहाँ पे वायरस जो फैला है, उससे जो पढ़ने वाले गए थे इंडिया से, उनको भी हो गया है, मतलब वो टच हो गया है, तो वहाँ से आ गए इंडिया। इंडिया में आ गए तो बम्बई में है। अभी सुने कि दो तीन आदमी का मौत भी हो चुका है दोस्तों इससे। तो आप लोग जहाँ भी रहिए दोस्तों, साफ सुथरा रहिए, अच्छे से रहिए दोस्तों, क्योंकि वायरस है कहीं भी। देखिए, दो तीन बार हाथ धोइए, साबुन से हाथ धोइए, किसी से भी कोई भी देख कुछ खाने के लिए देख कर खाइए, किसी के लालच में मत पड़िए। कुछ भी पहनिए, साफ सुथरा पहनिए, साफ सुथरा रहिए दोस्तों, क्योंकि देखिए वायरस कभी भी किसी को हो सकता है। हम न भगवान न करे, ऊपर वाले न करे कि किसी को ये हो, क्योंकि अभी तक इसका इलाज नहीं खोजा गया है। ये बहुत खतरनाक बीमारी है, कैंसर से भी बहुत खतरनाक बीमारी है दोस्तों। तो हम चाहते हैं कि आप लोग सब, सब सतर्क रहे और वीडियो शेयर करें गांव-गांव में। देखिए ये, ये वायरस है, जानवर से फैल रहा है, तो आप लोग जानवर से जितना हो सके दूर रहे। अच्छा देखिए, कोई भी जानवर के जब उसके अंदर कुछ कीड़ा होगा ना, तो जिसके पास जाएंगे तो उसके ये वायरस है ना कि आप हाथ मिलाइएगा तो आपको टच हो जाएगा, मतलब छुआछूत की बीमारी है। जैसे मेरे को हो गया, आप हमको छुइएगा, टच कीजिएगा तो आपको भी हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों इससे बच के रहिए, जितना भी रहिए। ये वीडियो फैला दीजिए गांव-गांव में। देखिए गांव में से ही आपने सुने कि पूरा इंडिया में घूम, ये जब China से रिलीज हुआ है, कितना देश में भी हो गया है। अभी सऊदी अरब में तो न्यूज़ में नहीं दिया है सऊदी अरब में हुआ है कि नहीं, लेकिन एक न्यूज़ में बता रहा था कि इंडिया का न्यूज़ था कि सऊदी अरब में भी ये पहुंच चुका है। तो ये पूरे वर्ल्ड में पहुंच रहा है कि क्या हो रहा है पता नहीं, उतना कंफर्म नहीं बता सकते, लेकिन आप सतर्क रहिए, आप सही रहिए, दुनिया सही रहेगा दोस्तों। आप गल आप आप जब ठीक रहेंगे तो दूसरे को ठीक रहने के लिए बोलिएगा। तो आप ठीक रहिए, जहाँ जहाँ भी रहिए ठीक रहिए। और इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा, देख रहा हूँ कि इससे कैसे सतर्कता सतर्कता बरते, इसका क्या नियम है, इससे क्या क्या बच्चे, इसका लक्षण क्या है। इसके बाद जो वीडियो आएगा उसमें मैं बताऊंगा कि लक्षण इसका क्या है। आप लोग इसका लक्षण मैं बताऊंगा कि क्या आपको होगा तो ये लक्षण से पता चल जाएगा कि आपको हो गया है। उसमें तो पूरा देह फोड़ा, जैसे देखिए कोई भी वायरस होता है ना, जैसे दवा रिएक्शन करता है, दवा कोई खा लेंगे तो दवा रिएक्शन हो जाएगा, तो आपको कहीं फोड़ा निकल जाएगा, कहीं चकत्ता हो जाएगा, कहीं पूरा देह हाथ छलमनी हो जाएगा। उस तरह से वायरस होता है, इसी तरह से वायरस होता है, उसी तरह से फैलता है। इससे कैसे बचे, क्या होता है, कैसे होता है और कैसे बचना है, सब अगले वीडियो में बताएंगे। तो मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को लाल रंग का बटन दबा कर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा दीजिए। दोस्तों ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से बीमारी फैल रहा है, इसका अभी इलाज ढूंढा नहीं गया है। जो डॉक्टर के टीम लोग है अभी तो ढूंढ रहे, लेकिन इसका इलाज ढूंढा नहीं गया है दोस्तों। इससे अभी तक China में 26 लोग मर चुके हैं, 500 लोग अभी तक हॉस्पिटल में भर्ती है दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, एक वीडियो शेयर कर दीजिए भाई, किसी का जान बचे, कोई भी अपना अच्छे से रहे और साफ सुथरा रहे दोस्तों। वायरस वायरस होता है, किसी के अंदर घुस सकता है, इसलिए चलिए नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको किस तरह से आपको बरतना है। तो ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करना चाह रहे, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा दीजिए, जब भी वीडियो डालेंगे सबसे पहले आप तक चलेगा। चलिए।